नमस्कार, स्वागत है आपका वायरल india में और मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। चलिए वायरल india प्रोग्राम में आज क्या कुछ है खास देखते हैं। इस हाथी को एक तरह से नया जीवन मिल गया, ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि कावन नाम का ये हाथी 35 साल से बदतर हालत में जीने को मजबूर था। आपको बता दें कि 6 साल का ये हाथी पाकिस्तान में एकमात्र एशियाई हाथी है और कई सालों से ये अकेला ही रह रहा था, लेकिन अब कावन कंबो-डिया में 600 हाथियों के साथ रहेगा। दरअसल इस्लामाबाद के जू में रह रहे इस हाथी की घटिया देखभाल और दुर्दशा के मामले में पशु अधिकारी संगठनों ने वैश्विक स्तर पर जमकर ये मुद्दा उठाया था, जिसके बाद इस हाथी को एक कार्गो प्लेन की मदद से कंबो-डिया पहुंचाया गया। वायरल india में अगली Video जो हम आपको दिखाने वाले हैं उसे देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। Video में एक व्यक्ति और महिला एक लड़की को बुरी तरह से पीटते हुए नजर आ रहे हैं। चलिए अब हम आपको बताते हैं कि ये लोग आखिर इस लड़की को पीट क्यों रहे हैं। दरअसल ये Video झांसी के मऊरानीपुर कोतवाली थाना क्षेत्र का है और इस लड़की ने अपने साथ हुई छेड़खानी की शिकायत की थी, जिसके बाद इसे दबंगों ने तहसील परिसर में ही जमकर पीटा। और इतना ही नहीं, दबंग इस लड़की के साथ आए दिन छेड़खानी भी करते थे। बॉलीवुड के सिंगर उदित नारायण का एक Video सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। दरअसल Video 1 दिसंबर उनके बेटे की शादी का है। पूरा परिवार Video में झूमता नजर आ रहा है। तभी उदित नारायण पैसे लेते हैं और आदित्य की नजर उतारते हैं और फिर वो पैसे ढोल बजाने वाले को दे देते हैं। इतना ही नहीं, आदित्य की मां दीपा नारायण ने भी बेटे की नजर उतारी और खुशी के इस माहौल में पूरा परिवार बेहद खुश नजर आ रहा है। बता दें, आदित्य नारायण ने अपनी गर्लफ्रेंड श्वेता अग्रवाल के साथ 1 दिसंबर को 7 फेरे लिए।
साड़ी पहनकर चलना, डांस करना कई महिलाओं के लिए मुश्किल होता है, लेकिन Viral Video में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसी Video जिसे देखकर हर कोई चौंक जाएगा। दरअसल मिली सरकार नाम की ये महिला साड़ी पहनकर गुलाटियां लगा रही है और एक दो नहीं बल्कि ये महिला लगातार कई गुलाटियां लगाती हुई नजर आ रही है। वैसे तो गुलाटी लगाना आसान नहीं और अगर साड़ी पहनकर अगर कोई गुलाटी लगाना चाहता है तो वो मिली सरकार से सीखे। बता दें, मिली सरकार इंटरनेशनल योगा गोल्ड मेडलिस्ट है। वायरल india में आज बस इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।